आप सभी मित्रों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर हार देख स्वागत और अभी नदन करता हूं मित्रो नमस्का मित्रों मैं उपस्ते दूंगे कि आज फिर आपसे एक विश्यस बारता करने के लिए बारता का विशाय बताऊं या थम मन्यर बताऊं उससे पर निवेदन करूं कि मेरी चैनल को जो पहली बार दिख रहे हैं वो कृपिया सब्सक्राइब करें बेल एकन को प्रेस करें और देखिए जाते जाते नोटिफिकेशन में आप आल से लट कर देंगे न तो मेरे अगले वीडियो के सुटना सोता ही आपके एकाउंट में पहुंच जाएगी और देखिए यह प्रोग्राम है मेरा वो चंद राशी पर आधारे था आप चंद राशी से देखें लंड राशी से भी देख सकते हैं और दोनों में सब कुछ निमालम तो फिर अपना नाम राशी से द स neden के डेखा मितो अभी देखें मैं क्या चर्चा करने वा रहा हूं, मिरा क्या विशय है वो बताऊं लिए कि अभी जोご में साल 2023 का अंत होने क्यों है नम्म का महिना अंत हो रहा है तो दिसंबर मैं यह बताना चाहता हूं कि मेज से लेकर मीन राशी तक साल का आखरी मेना यानि दिसंबर दो जार तेईस किस राशी को कैसा अच्छा रहेगा कौन राशी ध्हवाल मचाएगी कौन राशी फरशिदेट भाकिशाली होगी कौन राशी महादनी होगी तो वो कौन-कौन सी रा पा रही हैं दिसंबर 2-23 मैं ग्रह कोचर से देखिए एक तो पर्मनेंट जो के ग्रह कोचर होता कि साल देढ़ साथ दो साल चलता है तो वो नहीं अपने ब्रस्पति हैं एक साल तक रहेंगे और ऐसे राहू जेढ़ साल तक शनी धाय साल तक तो ऐसे जो है यह तो बहुत ल उनका असल ज्यादा होता है तो अभी देखते हैं कि हैं पहली नiefकर सूरह करते हैं कै मेश क्राशी क्लातब करनाइं सीरु कने है मेश राशी कर चाहें यह जैगा है बहुत परीकर ददों हुआ है जो कि राव ते भुत-थे रहा है जहां जहां बैठे हैं वहां पे भी और उनकी दिश्तिया जहां पांच मां सास्वा नवम पढ़ रही हैं तो मेश-राशी के लिए फ्रंतान को लाप दे रहा है और धामप्त जीवन अच्छा कर रहा है ब्यापार में तरक्षी जिला रहा हैं और भाग बाग बादन हो अच्छे हैंनि कुम राशी में मुल- एन्हमां 2022 मुल- एनि मुल्साइ में भाव हैं जार्मान भाव हैं कोई रहा लाबि दता है तो शुनि महाराज इहां बढ़के लाव देंगे आए ती तस्री दस्रिय से घर्षपति को भी बल देंगे यानि भ्रसपति को एक सपोर्ट करेंगे और उसके बाद फिर शप्तम दस्टी से हमने सामने जो है Eg जो बहुने जो पंचे मह को देखेंगि ग्नाल हो जो तो नहाषं उजम। और दस दसमी दस्टी जाएगी तो अश्ट्रम आउपे जाएगी अश्ट्रम आउपके देकि मंगल और सूर्व है यह यह आपकर अभी दिसमबर के मिनें फिर सूर्य 16 दिसमबर को अच्छान प्रवरतन करके आ जाएंगे भागे वहां में धन्य राश्य तो शनि महारा की दस से सूर्य मंगल पर पढ़ रही है मंगल भी कहा है अस्टम में अपनी राशी में देखिए बिश्यक राशी में तो मंगल अत्य उच्छ के है सूर के साथ मंगल बलकर धन भाव को देख रहा है तो धन दे रहा है बराबर मंगल तो धन देंगे देंगे का मंगल तो अपने उच उच्छी अपनी इस्कूर भी राशी में हाला कि छटे आठ बारे भाव में आप कहते हैं ज़्यारता कि लेकिन यह तो विप्रीद राज्योग बनता है कि मंगल अपनी राशी में उच्क होके बैठा हुए है उच्छाँ वर्या का स्वामी श्याड़ वर्य में बैठ जाता है तो मंगल उचके हैं और विप्रीद राजयोग में रही हैं मेश राशी के लिए तो ये बहुत अच्छा है और देगे 30 नमबर को शुक्र जब आगए सब्तमभावय यह आपनी राशी में अपनी राशी मीन्स तुछा राशी तर मेंढ़ चुक्र सब्तमभावन बेश केंद्र में तो मालभ राजयोग बना रहे हैं तो पाव में उनकी राशी है ब्रिशाव राशी तो ब्रिश्ब धन वाव के स्वामी बहुत अच्छा मालब राजोग बनाके बढ़ा है मंगल धन दे रहा है शुकत धन के मालिक धन दे रहे हैं तो देखिये और ब्रैसपति कद्रम्ने पताई दिया भागी बर्दन करना है तो न भागे बढ़ेगा तो धना आएगा तो यह जो बड़े बड़े गरह है और राहू देखिए बिदेश भावते बहुत लाग दिला रहे हैं थोड़ा खर्चा कराएंगे वह तो खर्चा के लिए पैसा भी आरा डिफरेंट दोस्ते तो मेश राशी के लिए अब देखिए मंग अच्छे हो गए और छोड़े दिसम्बर के बाद पर बुद्ध के पास पहुंजाएंगे मंगोस दिसरे इसरे आए बुद्ध की राशी है मिथुन तो भाग ने में बुद्ध सोने होग सबहें तो बुद्ध आतित राजयोग के लिए नवम भाव से तीसरे भाव को देख और तीसरे भाव में बुद्ध की राशी है मिथुन तो भागी भाव में बुद्ध बैठकरके तीसरे भाव को देखेंगे तो तीसरे भाव से भी बहुत धनलाब करेंगे यानि जाता कि अपने काम के लिए यात्रा करेंगे वो लाबकारी होंगी भाई मेनों से लाब मिलेग तो भागी भाव मेट करके बुद्ध और उत्तराद में इस महेने के दिसमबर के उत्तराद नहीं बुद्ध अस्थूरी भागी चमकाएंगे और त्रिक्टी भाव को भी बहुत जवरदस्त आपका प्रहक्रम बढ़ाईव हैंगे तो आप बहुत अक्टिबली काम करेंगे व मैनाद करता है मंधरी से काम करता सजर्म उसको राप दीतने है तो मेरे साप्टी तो मे राषी को यह जो दिसंबर 2023 का महीणा है यह कि साल के आखरी महीना बहुत ही लाबकारकのでस्व कारक धनकारक संतन को सुखतेन माला संतान को नया निया काम पंचम बदस्टी पड़ लिए तो संतान को नया ना जौप और जैकि नवम में जो है सूर्य पुद्ध आगे तो धार में काम भी आप कर सकते हैं और यात्रा भी होंगी पिता से सवयोग मिलेगा तो मेश राशी तो बहुत अच्छी है अब ब्रसब राशी के लिए देखता हूं मैं तो ब्रसब राशी के लिए देखे भाई शुक्र जो है सब्तम तुला राशी में आये लेकिन छटे भाव में आये अलां छटे भाव में भी विप्रीद राशोग बनना है कि शुक्र अपनी राशी में उच्छ के बैठा हूं है छटे भाव में छे आट बारे में तो विप्रीद राशोग तो बनता है और देख भी रहे हैं वो विदेश भाव को तो व जगने में ब्रास्पति बैठे हुए थे, ब्रास्पति शुक्र का समसब्तक बनना था, वो भी लाब जे रहा था, शनी का और शुक्र का भी देखिए, एक, दो, तीन, नवम पंचम बनना था, तो शनी से भी शुक्र का नवम पंचम का सम्वन्द, कितने-कितने राजों बनन क생 एक बहुत नहीं हो जयादा अच्छा नहीं हूं कि जो हो भाज में बहाऎ बार में बिदा हो सुझ्टरीmen इसमे ilag जभास, में ने मारत धन करेंगर हो नहीं कि आज यहां। तो मिर्माजु राशिक को शुक्र ब्रसपती की समसब तक से भी कोई ज्यादा लाव नहीं है और ब्रसपती के बाहरे में बैठे से तो लाव बिशक्ता है पार बिदेश से खर्चा भी अरा भीमार्यों में खर्चा हो सकता है हां शनी जरूर ठीक बैठे हुए है कर्म शेत्र में, शनी से तो लाब मिलेगा, और शनी की दिश्टिया भी देखिए ब्रहस्पती पर रही है तो बिल्यत से लाब मिलेगा, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, शनी की जो दिश्टि पर रही है दस में, वो मंगल पर सूर पर पढ़ेगी, मंग मंगल पर सूर्य से व्यापार में तरक्की होगी, व्यापार अच्छे होगा, दाम पत रीवन में अच्छे होगा, और मंगल पर दिख रहा है, मंगल तो दिखी ठोड़ा मंगलिक दोस बनता, आप चादी भया के लिए नुक्संद आएगा, चादी ब्यादी आपके इन दन में होने वाली हो तो उसका ध्यान रखिएगा अधरवाइस पर से मंगल लगन को देख रहे हैं जाता का स्वरी पुष्ट होगा कर्म शील होगा काम करेगा मेंति होगा धार्मिक होगा और वीवालिया भी नहीं होगी कि तो मेरे थाब से जहां नगया नगया थिखें जैंगे लेकिन अश्टमवाव पर अस्ठमवाव नहीं हैं और ब्यापार की जो तख हैं तो ब्यापार से बुद्ध लाब दर आएंगे तो ब्रसव राशी को भी मैं समझता हूं लाब तो होगा क्योंकि बुद्ध भी धन्वा को देख रहे हैं सूर धन्वा को देख रहे हैं और बुद्ध अपनी मिस्वन राशी को देख रहे हैं लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं होगा लाब जो है विर्षभ इसलिए विर्षभ राशी को में अच्छी केटेकरी नहीं रखता क्योंकि मितन नाशी के लिए निके शुक्र जो है पंचेम भाव में आगए पंचेम भाव का मतलब संतान का भाव और प्रेम प्रशंग को चाहर हो तो प्रेम में सब्लता में भब में सब्सक्राइब तो यह दो मिदों राची थो यह सुक्र मैं नो जिए बहुत जबतास्ता है। और जो कहें मंगल और सूरी मंगल अपने इसकोर्पियों बेठ़ेंगे च्टे भाव में और च्टे भाव में मंगर बैठ करके यह भी विप्रीद राज्यों बनाएंगे दर्शी जाएगी बारे में बाव में तो रोग रण से मुक्ति दराएंगे सूर भी है शत्रु हंता भी बनाएंगे और विदेश को देखेंगे तो विदेश से तो धन का कर्चा कराएंगे और सूर्य बुद्ध Sheikop estás 시u बढ़कली से तरया हुदर क्या क्या थैगा बुद्ध और राहु जोहह्त सब्सक्रहार को से नोक्डी से राओ और राभा तो राहू जो देसमरव में तो भी दसमराण में यानमन सब लावीね लाव देते полов दे थे तो में तुन राँची के लिए मैं समझता हूं कि में दिसमर का महिना शुक्र की अच्छी हुष्थित्चिये P 75-11 में और शुक्र का शनी के साथ 5-95 का स्नुस्थ बनना है शनी नमय भाव में भागी बर्धन कर रहा है शुक्र पंजय महाव में धन दे रहे है ग्यार में पर देश्टी पड़ रही है तो शुक्र शनी भरहत्पर रही तीरों ही बहुत जवर्दस योग बनना है और उसके अलावा सूर्य बुद्ध भी देगी सप्तम भाव म बैठकर के परवार कुटम का अच्छा दांबा जीवर अच्छा और व्यापार में बड़ी तरक्षी तरह रहा है अगर व्यापार ही है आप तो बहुत विश्यस लाप होगा तो मितन राशी को मैं बहुत अच्छी मां सकता हूँ याणि स्नमड 2023 की अच्छी राशी में से जो धम्य पर मिचा दिया राशीयां वो मेश राशी और दूसरी मितन राशी अब देखे कर्क राशी के लिए क्या चोथी राशी पहले भाव में है और शुक्र जो है चोथे भाव में यानि आगए सब्तम राशी में मालव राजो बना दिया क्योंकि केंद्र में आगए तो कर्क राशी के लिए मालव राजो बन गया तो सुख भाव में बैठ करके माता का स्वास तच्छा करेंगे और शुक्र सारे सुख साधन जो भी सुख की चीज है सम बिलेंगी और ब्रैस्पती को देख रहे हैं तसम भाव में सामने ब्रैस्पती रोजगार में और नौकदी में तरक्की पद्पतिश्ट्रा मान सम्मान पद्वननती वेतन ब्रद्धी शुक्र ब्रैस्पती दोनों बिल करके सम सब्तक बनना यह दोनों का बड़ा जवर्द से दोनों गुरू आमने सामने बढ़के ऐसा काल ऐसा पीरेड मुश्किल से आता है और शुक्र का आप देखिए एक दो तीन चार पास शनी के साथ बनना और देखिए मंगल और सूर जो हैं पंचम भाव में हैं मंगल और सूर शूर बुद्ध आजाएंगी बाद में छटे बाव में 16 दिसंबर के बाद तो बुद्ध फिर यहां से छटे बाव से बार में अपनी मिसुन राशी को देखेंगे तो ब्यापार होगा बुद्ध लाब कराएंगे बिदेश्ट लेकिन करक राशी के लिए शुक्र का चौते बाव में बेठाना ब्रस्पति का दसमें बाव में बैठना शुक्र का मतलब अभी सब्तम में मालव राजु बनाना यह बहुत जबर दस्ते देखिए तो मैं तो शुक्र का यहां आप दिलाएंगे तो मैं समझता हूं यह जो करक राशी के लिए भी जो है बहुत अच्छा समय हो गए धन आएगा शुक मिलेगा माता का स्वास चाहोगा भूमी भवन बंगला गाड़ी शुक्र तो एस्टरी दाता संदर दाता सब कुछ शुक्र से संब्धित व्यापार क्य अब बिश्यापार करते हैं उनको विश्याइश लाब मिलेगा तो इस्तरे मैं समझता हूं यह चार राशिया मैंने बताएं अब तक मेश, ब्रसब, मिथुन और करक इन चार राशियों में अभी तो मेश राशी, मिथुन राशी और करक राशी तीन राशियां बहुत जव है कि अब वर्दस लाब पारिया, धन पारिया, चुक पारिया है, शुक्त है, अगली राशी वह देखे है सिंग राशी शिंगराशी के लिए देखिए ब्रैस्पती जो है भागी भाव में बेठे हुए है भागी भाव के ब्रैस्पती और दस्टी भी जो पढ़ रही है एक दो तीन चाहर लगन पर पढ़ रही है और तीसे भाव में पांच में भाव में धनुराशी पर तो ब्रैस्पती भागी म सेही बैना मेनत के बिना कर्म किये आपको लाप मिल जाएगा पैसा मिल जाएगा धन भाग जोन मैं समस्मूंज नहीं बहागने जोर नहीं कर्दों और मैं समझता हूं ब्रहश्म्टि की जो है ड्रसरी प्रदाई है यह सुक्र बहाव से ङात्राएं गई निस्ट पन्च Tokyo का समसर्थख भनता है वह नंवेला में धुल्य में रहाँ और वहां से पंचम दस्टी पढ़ रही है शनी पर बुद्ध पंचम नवम पंचम बन रहा है दस्टी तो नहीं लेकिन नवम पंचम यो कहते हैं बुद्ध का नहीं शुक्र का और सनी का शनी जो सत्तन बाव में बढ़ करके दांपा जीवन अच्छा करेंगे ब्यापार में तरक्की दिराएंगे लगन को देखेंगे तो जातका शरी भी अच्छा करेंगे ब्याधियां बीमारियां दूर करेंगे तो ये तो बड़े-बड़े ग्रह हो गए राहु जरूर चौते वाव में वो सारे सुख साधन दिलाएगी जहां मंगल की राशी स्कॉर्पियो है और सूर्य मंगल बैठे हुए है तो सूर्य मंगल पर लेकिए राव की दृस्टिय पढ़ रहे है नवम और ब्रश्पती की तो दृस्टिय पढ़ रहे है वो अप्ते धनुराश्य गोject पहुए और मंगल विन प्रट बन गया क्यों मंगल केंद्र में बैठे अपनी राशियम बेठे हैं मंगल का रुचेक महापुरुष राजयोग, शनी का शस महापुरुष राजयोग, जो शनी सप्ता में बेठे हुए कुम्बराशी रहा है, और जब 16 तारिक के बाद देखिए, सूर्य चले जाएंगे पंचयम भाव में बुद्ध के पास, तो ये भी बहुत अच्छा ही होग है, युबराश, बुद्ध, पंचयम भाव में बेठे करके, शिछा सम्मंदी कारय में सबलता दलाएंगे, संतान को सबलता दलाएंगे, और अपनी राशी को देखेंगे, घ्यार वहाव में लाव बाव में, तो लाव ही लाव का पतला धानी धन, तो बुद्ध भी धन दे व्रहतिके मीन राशी में है तो व्राव भी धन की दर्षी धंपढाएंगे धन तो देंगी देंगे और सकते पार में माता का स्वास अच्छा और देके राहू छो जब देख रहे हैं चौते बातों धो राहू भी सुक देखते हैं रहा है है जाते हैं राजिनिती शेत्र में सब्सक्राइनिती में तरक्षी выглядяти सिंगरासी वाले जो जातक उनको राहिनी जीमें बोरे उच्छ पद्वी मिल सकती है उच्छ प्रतिष्टा मान सम्मान में जो है और पंचम में जब आगए बुद्ध भी आगए शूर भी आगए तो पंचम में तो फिर संतान को भी शबलता अच्छी बिलेगी और धन भाव लाब भाव पर दिश्क पढ़ेगी तो नहीं समयता हूं सिंगरासी के लिए शनी का भी सब्तम में शर्ष महापुरुद राजों बना के बैठना मंगला का रूचक महापुरुद राजों बैठना चोतर भाव में भूमि पूत्र मंगल हैं और भूमि पूत्र मंगल चोते तो आपने बैठें तो भूमी से लाव जमी इंजादा से लाव बंगला गाड़ी बगाए सब से सुक्य साथ में से लाव और वैसूर बुद्र तो नहीं पंचम भाव से और ग्यार में बागो देखने लाव को तो मैं समझता हूं दिसंबर का मिना जो है देकि और दिसंबर मे तो शुक्रिस्थान बदलेंगे पर शुक्रिस्थान बदलेंगे वह करिक्रिस सब्ता के अंते में आ जाएंगे 28 सिसंबर को मंगल भी इस्थान बदलेंगे और बुद्ध भी जो है 28 सिसंबर को बापिस अपनी धनुराशी से निकलकर ब्रिश्चक में से लाएंगे बक्री तो तो सब्ता करें महीने के हैंड में चाव यहाँ चाहरा बन गाला के और माझान के साथ दूनों करना। और फूख भावा बात करें तो सुख तो मिलेके फूक साथन की सब की अच्छा लुखन बंगला गाड़ी सब कुछ मिलेगा और धन भाव पर देखिए बुद्ध की दन भाव पर केतु बठे हुएं तो केतु बुद्ध की राशी है बुद्ध जो अच्छे बठे हुएं बुद्ध नवा में बठकरके पंचम में बठकर 11 को देख रहा हैं अपनी राशी ने फ्र अच्छे अमिसोन राशी को देख रहा है। और अच्छे बैठे तो कन्यराशीा कान्यराइची भी लाट देंगे। तो मैं समझता हूं शिन्यराशी को भी मैं आराम सी अच्छे क्टeगरी में ड़ीतास क्टाहाँ। यानि जो अच्छा धन मिला सिंग रासी भी दमाल बचा रहे क्योंकि ब्रश्पती बहुत अच्छे हैं शनी बहुत अच्छे हैं और बुद्ध और मंगल शुर्ष सब बहुत अच्छे हैं तो यह जो रहे राव भी अच्छा इतना बुरा निदेंगे थुरा सा शारी कस्ट दे सकते हैं तो उसके अलावा धन भाप रिष्टी अच्छानक धन म्याशक्ते राऊ जो अच्छानक क्याम करते हैं तो श्र्षिशो को भी मैं नमबर एक में जिसंबर की अधनी आ महा ध्माल मिचाने वले राशी में दे सकता हूं अग्ली राषी कर्णिय राशी के लिए ह जेतु आगे छटे कन्या राशी में लगन में और तुला राशी आगे धन भाव में तो धन भाव के काल पुरुष्की कुणली के धन भाव के मालेक शुक्र धन भाव में आगे तुला राशी में और उच्च के होगे अपनी राशी में है तो भाई कन्या राशी को तो अब द नाता है धन की बारिष्ट तो शुक्र कराएंगे गई शुक्र धंद्र लाएंगे ब्यापर हो तो ब्रसारच का मतलब ब्रश्पती बैठे हुए शुक्र मेध्र का ब्र customize का सब सब तक बनगा रहा है तो ब्रस्पति अस्तम से और शुक्र को देखने दूसरे वाह में तो प्रस्पती भी धन तो धन्तो शुक्र दोनों गुरु मिलाके बहुत अच्छा धन देंगे कन्य राशी के लिए अब रेस्पती देखिए एक दर्स्टी पढ़ेगी विदेश भाव पे तो अगर विदेश से आपका व्याँ पा रहा है विदेश से कोई काम है तो विदेश से अला मिलेगा पैसा तो शुक्र पर देश्टी पढ़ रही है और चौते भाव पर भी दर्स्टी पर रही है ब्रस्पती की चौता वाव कहा है चौते वाव मैं 16 देसमर के बाद सूर भी आ जाएंगे धनुराश्चिय और बुद्ध तो बैट रही है तो सूर्य बुद्ध पर बुद्ध आजि तो बुद्ध अपनी राशी को देख रहा है में तो कर्म शेत्म में नौकरी में तरक्की नौकरी में पैसा आधे सबका सहयोग तो ये बहुत कन्या राशी के लिए बड़ा अच्छा समय को बनाया के धन भाव में शुक्र धन दे रहे हैं कर्म शेत्म अपना बुद्ध की राशी बुद्ध खुद देख रहे हैं तो कारिस अभी तरक्की हैं कारिस्थर में अभी धन बिलाया है और भी भाव से धन बिलाया और भाई लाव में छंदरमा हैं जब आएंए कभी उसमें दो सबादो दन के लिए तो बहुत लाब मिलेगा, लाब आवामे चंद्रमा होने से भी धन तो आना है, और देखिए, शनी की दश्टी ब्रहस्पती पर पढ़ रही है, और शनी की दश्टी जो है, तीन, चार, पाच, छे, साथ, सनी की दश्टी जो है, बिज़ भाह पर पढ ब्रेस्पति की दिश्टी पड़ रही है तो धन भाव में तो यहनी दिसनुबर का महिना तो कन्या राशी के लिए बहुत धन दने वादा है तो भाई कन्या राशी को भी मैं अच्छा रख सकता हूं क्योंकि धन तो आ नहीं आना शुक्र जब तुरा राशी के शुक्र बैठ हुए है धन भाव में तो धन क्यों नहीं आएगा भाई और ब्रस्पति की किर्पा मिल रही है ब्रस्पति की दिस्टी मिल रही है तो बुद्ध और सूर बैठे हुए है सुक्र भाव में और दिस्टी पड़ रही है बुद्ध की अपनी राशी में कर्म चेत्त में तो कर्म हो गई सिंग और कन्या भी हो गई अब देखिए तुला राशी की बात करूं में अगर तो तुला राशी के तो खुद केंद्र में ही पहले भाव में लगन में आ गए शुक्र क्यों कि शुक्र तुला राशी में तो आए तो अभी तीस नारिक से लेकर के पच्छी दिसंबर यह रहना है तो लगन में बढ़कर शुक्र अपनी राशी को भी बढ़कर कि क्या नहीं देंगे और तो शुक्र जो है लगन से अपने सब्दम भाव को भी देखेंगे यानि दांपत जीवन को पती-पत्नी को जहां बरस्पती बढ़े होएं बरस्पती का साथ समस्पतक ब लगी ऑव्रस्पती खुद व्यापाओस को धिंद लाने वाले प्रेम प्रसंग बतन को पंतर को लाने वाले प्रेम विभा तो शुक्र व व्रस्पती का पहले और सातने बढ़ों में आमने सामने बैठना बहुत तुला राशी के बहुत जबरदस्ते हैं और शूर्य मंगल मंगल ब्रश्यक राशी में उच्छी के वोकर धन्बाह में बैटते हुए तो मंगल व्यापार के कारक मंगल व्यापार से धन्द लाएंगे धन्बाह में मंगल बैट गए तो देखिए मंगल तो अभी यहां रहेंगे मंगल अठ्थाईज दिसमबर को आगे इस्तान परब्र करेंगे तो अभी तो मंगल जो है अभी ब्रश्यक राशी में रहेंगे 18 दिसंबर जब साल का एंड आने लगेगा तभी धन राशी में जाएंगे तो धन भाव से सूर्य मंगल दोनों ही अच्छा खाता योग बन रहा है भाई तिती भाव में देखिए सूर्य आ जाएंगे बुद्ध के पास तो फिर मितन राशी को देखेंगे जो मितन राशी भागे बढ़तन कर रहें बागे बाव में बैठी है तो बुद्ध अपनी राशी को ही देख करके भागे बढ़तन करेंगे तो तुला राशी का भागी बढ़ जाएंगे तो बुद्ध तो सूर्य से ब है औु तोला राशी बड़ी प्री शि website उप पंजान वाद हो एं50 ध्यूंड को दिलाएंगे शंट्ण को तरक्वित और फडिश्वुरै प्ललनियखो genius और 20 संंट्धान को लाप दिलाएंगे और द्रॉ समझता हूं तो एक जान को संकности को अजरेकि मिलाप efforta तो जाना तर अब तक मुझे मिला है जो वो अच्छी राशे इम्ली दखी है कि मिस्त ब्रश राशी को थोड़ा कम कर दूं मैं बाकी तो मेश भी मितन भी कर्क भी सिंग भी कन्या भी तुला भी यह तो सब अच्छी अच्छा कर रही है सबको मतब धन मिला यह धमाल मचा रही है दोजार तेईस के आखरी महिने में अगली राशी देखी में देखता हूं ब्रिश्चिक राशी ब्रिश्चिक राशी के लिए मंगल केंद्र में और अपनी पहली भाव में लगन में आ गई अपनी राशी में आगई ब्रिश्चिक राशी में तो यहां बैठके फिर रोचेक महापुरत राजयों बना दिया और सूर्य के साथ हैं तो यहां और सामने देखेंगे सब्तम भाव में बिर्सभ राशी को तो सब्तम में दर्श्टी पड़ेगी तो ब्यापार में पार्टनर्स के साथ अच्छा संबन दांबत कि अंदि और दर्श्टन राशी यह जन्हड़ा में न haba wma sire शूर्यs चले जाएंगे निकल दे कर लिए 17 बार Damn दी सूर्य ॖ द्धन देंगे तो फिर बद्र नादमराम में प्यट्पिट यहां पर बुद्र दहन देंगे और वहां से बूद्र अपनी राशी को यहनी ब आतानियों ये दर्ष थे कि दिन नाशि को बुद्र देखेंगे जन बाव से slider प Kenneth देलाएंगे लख्राला अ्षन parole कर दंद लिए और सूर में से चेहर मार्केट से लोट्रीस से धन मिल सकता है और शब्सक्ता है बैठे हुए हैं कहां चौत हुब में चौता हुब बाल्में वांब पहस्तों ब्रश्पतीर्क थे देखिए अधिया ब्रस्पती किया होगा आद बाँ बाल्में आधिकुक्र निम्हा हम्स्तों धुजांटता हुँ दोट नहीं मांतां मैंका ज्ञाद कर दीए खर्하겠습니다 को किलिए और मंगल भी जो है लगन में आ गए तो थोड़ा क्रोध भी आ सकता है इगोस्टिक निचर हो सकती है दांपा जिवन भी ग्रबर हो सकता है और और ब्रस्पती का छटे में बैठना शुक्र का बारे में बैठना दोनों का समस्थ तक छे बारे का ज्यादा अच्छा नहीं है तो मैं समझता हूं कि ब्रश्चिक राची को ज्यादा अच्छा नहीं है तो ब्रश्चिक राची के लिए ये समय ये समय जो है हलाक धन तो अभी और सूर भी है पर सूर जो है धन भाव में मतलब इतना धन बुद्ध तो धन देंगे ब्यापार से पर सूर का मैं नहीं समझता हूं सूर बुद्ध आजित राजोग बनना इसलिए कहले जिए बनना ब्रश्पती की राशी है धनु उसों ब्रश्पती की दिस्टी अगर उच्छी की राशी में होते तक तो मैं अच्छा मानता लेकिन मेश राशी में है कोई अपनी राशी में होते मीन में तो अच्छा होता तो मैं ब्रश्पती को तो भाई अच्छी स्रणी में नहीं रखता हूं अब अगली राशी को देखता हूं धनु राशी धनु र शुक्र तोला राशी में 10 में यार में आगे लाफ पां में तो लाफ देंगे लाफ का मत्तला धन देंगे और शुक्र की दुराशी पंजम में बढ़े गी वपंजमén फिरेस्पति हैं धांपते जीवन के लिए प्लेमклад के लिए दन के लिए तो धनुरासी के लिए तो और दुऊ राहसी फुट जो इन लग Natürlich के पड़ेगी तो लगन में ज़स्क्राइब कराद सूर्व का पर्सिंटि रज़्ा बनेगा और शब्त्तं भाव में बुंद की राशी है मितुन तो मितुन राशी को बुंद की घर्ष्टी पढ़ेगी, तो बहुत अच्छा व्यापार में तरक्षी, दाम पद जीवन बन अच्छा, तो भई धनू राशी का तो मैं समझता हूं और को सुनी भी जो तीसरे बागे बरदन करेंगे बागे को देखेंगे और तीसरे भाव पई परिष्ट्रम कराएंगे यात्रा कराएंगे उनसे लाब मिलेगा तो धनु राशी को मैं अच्छी स्रणी में रसकता हूं यानि धनु को यानि मेश के साथ मेश मेश मेशन कर्क, सिंग, कन्या, तुला और ध तो बरत्रा वब्ष्ट्रर के आदध सी नहीं थी ay national, अब मगर राशी को देख्ता हूं हो देखें, मगर राशी मैं शनी धन्भाम इटे हुए हैं, मगर रासी को कुम राशी का स्वामी है तो शनी मगर राशी को थन्तों देंगी तो अपनी राशी है यह और धन्भाम से लोगरी व्यापार में पैसा मिलएग धनके स्वामी दसंद बाव में नोकरी में पैसा दिला रहे हैं और मंगल जो है सूरी मंगल लाब भाव में मंगल बैटके मंगल बैठके देखिए लाब वाव में अपनी स्कोर्प्य राशी में उच्छ के होकर गए तो मंगल भी जो है लाब से मतलब धन्दे लाएंगे और मंगल की दर्शी जो पढ़ेगी देखिए मंगल की दर्शी पढ़ेगी पंचम भाव में जहां शुक्र की राशी है ब्रिशक तो शुक्र की और शुक्र बेठे हुए केंद्र में माले पर राजयों पढ़ा के और शुक्र पर अच्छा नग्द्र में दसमें भाव में तो नौकरी से ब्यापड से तरक्य ला रहे हैं औ शुक्र की राशी दूसरी पंचम भाव में जहां है वो भी अच्छा संतान को लाप पंचम से भी तो अच्छा लाप मिल सकता है और बुद्ध की राशी देखिए मिजुन राशी छटे बाव में तो रोजगार नौकरी में तरक्य नौकरी में प्रमोचन और बुद्ध भी धन की प्राप्ति हो सकती है और लेकिन द्रश्टी पढ़ रही है छटे वाव मितुन राशी पर तो मितुन राशी से अच्छा धन दिसकता है यानि बैंक से लून लेना है तो लून मिल जाएगा किसी को पैसा दिया है पैसा बापेश लोटकना जाएगा और नौकनी भी लग सकती है नई नौकनी नौकनी में प्रमोशन में सकता है तो मगर राशी को भी मैं अच्छा तो कहूंगा लेकिन उसमें नंबर वन में नहीं रख सकता हूं कों अब मक्ल सी के बाद आए अब देंगे कोभा राशी को देखता हूं मैं कुम्भा राशी का जाती है कुम्भा राशी में शनी लगन प्राक्रम कराएंगे भागे भागों देखेंगे भागे भाव में बेठेंगे शुक्र तो शुक्र का बरस्पती का बागे में और तीसरे में संब्ध बन जाएगा समसब तक तो शुक्र ना भागे बढ़ा लिया बागे बढ़ा दिया तो शुक्र धन के माल लगे धन तो तो बुद्ध जो है धनु राशी से बैठ करके अपनी राशी को पचा में देखंगे, तो यह भी मतलब धनका देने का रहत है, तो देखिए, शुक्र बागे बढा रहा हैं, और ब्रास्पति शुक्र को देखा हुए है, बुद्ध लाह बावं में, बावामें बैठ करके लाजो मांग़ुक्र मांगल सूर्य ब्यास में तर ला है नौकरी में तर लाख्यने और शुक्र रातन चॉते हुदमा और बागय सुक्र के की जो राशीं है दूसरी वह कहां में ठी थिये मोक्री गाड़ी बंगला सब देगी, तो मैं समझता हूं कुम राशी को भी अच्छा है, अब आगरी राशी की बात करता हूं, जैसे मीन राशी है, तो मीन राशी के लिए भाई, मीन राशी के लिए भरिस्पति धन्वाव में आ गई, और शुक्र जो चले गए आठमे भाव में, त बैठेंगे 16 दिसंबर के बाद दोनों मिल करके, और मंगल ब्रिश्चेग्रासी भागे में आ गई, तो मंगल और सूर्ज महेने के पूर, पहले भाग में, उसके साथ बैठेंगे मंगल के साथ सूर्य, तो भागे बरदन करेंगे, और बरदन होगा, तो कुछ तो लाब भा जन्वाव में थे और बरिष्पती की जो दस्मी नमी दस्त्री है वो धनु राशी पर कर्म छेत्र में पड़ रही है बुद्ध पर और सूरी पर तो बुद्धी विवेक से किये करें कामों से लाब मिलेगा बरिष्पती बुद्धी दोना मिलकर के नौकरी में ऐसे काम जहां आप लिखापडस का काम है जहां आप अध्यापक हैं प्रोफेसर जिसे भकील हैं जज हैं पत्रकार हैं लेखन करने वाले हैं जो बुद्धी से काम करते हैं ऐसे सब लोगों को बिश्विश्व दला मिलेगा ब्यापार में तरक्की मिलेगी राओ के तू लगन में और सब् लुद्धी हां तो लेखरा अच्छा तो है मिर नाजिकोबी पर मैं नमबर बन नहीं करता हूं नमबर दो पर दो रह सकती है नमबर दो पर लुद्धी कंचा यह साल है likelihood कि जो राशियां हैं देखिए टॉप पर जो मैं नंबर बन पर जो करता हूं वो अच्छी लगपती करणपती कुछ कही है महाधनी कही है यह राशियां जो दमाल मचा रही है यह नि मेश मिथुन करक और देखिए सिंग कन्या कि तुला धनू और कुम्भ भी कर सकता हूं तो मीन रासी मगर रासी भृष्षग रासी चार रासियां थोड़ी कम आठ राशियां मैं समझता हूं और बहुत अच्छी हैं और आठ में से भी दखिए छे राशियां बहुत जाला टॉप पर हैंगी यानि उनमें मैं मैं बताता हूं जो तो जाड़ा टॉप हैं वो मेज मेज मेजुन करक सिंग चार और तुला और धनु छे राशिया माले जिए कन्या और कुम और थोड़ा सा कम कर दिए तो आठ राशिया हो गई छे राशिया तोड़ा टॉप है और चार राशिया फिजद्धी नंबर तिन उनको बहुत ज्यादा लाव ने मिल्दा है तो दिसंबर का महिना जो 2023 का आखरी महिना है यह भी साल खतम होते होते कुछ राशियों के लिए तो बहुत जवर्दस लाव धमाल मचाके जाएगा बहुत जवर्दस लाव मिल्दा मित्रों मित्रों भी मैं या बिराम लेता हूं देखिए आगे आउंगा दो कुछ और चर्चा करूंगा लेकर आप मेरी चनल को सब्सक्राइब करें बेल आगे इनको प्रस करें और जाते जाते महागरेश आए नमा लेकांगे भावान ग्रेश का आशिवा धुरू मिलेगा में तो